प्यारे बच्चों यह क्लास फिफ्थ कन बच्चन हंद खतर टॉपिक चलान गुफ्तगू के आदाब। सबकस नाव गुफ्तगू के आदाब। अमिक यह परेव अस बुझो बच्चों अमिक सबक करे अस कंप्लीट अमिक अल्फाज माने तो करे। वह अस कर अमिक sawal jawab। बह हामो तुम ये किताब पे गोड़। यह सवाल नंबर दोयुम सोचिए और बताइए। दर्ज ज़ैल चंद बयानात दिए गए हैं, इनके सवालात बनाइए। येतन मे वनुन यह मतलब कि गोड़ ٲسۍ अस करान कम बाकियन टापिकन क्या कर अस कम तथ ٲسۍ अस सवाल ٲस बनावान सवाल ओस आसान लिखित अस ओस आसान लेखुन जवाब। यथ मंज छुनٕ تہِ कहें यथ मंज अस जवाब ओरे लिखित अस बनाउन अत सवाल। ठीक छा बच्चों? गोडनिक सवाल गोडनिक येतनस वनान सवाल, न इस कदर रुक रुक कर बोलो कि सुनने वाले का जी उगता जाए। हाँ अत बनाउन अस सवाल। ठीक छा बच्चों? अत क्या सा बन सवाल दपान गुफ्तगू करते वक्त किस तरह की आवाज़ मुनासिब है? बन्याव ना अत सवाल। गुफ्तगू करते वक्त किस तरह की आवाज़ मुनासिब है? वह सवाल नंबर दोयुम। बिन सोचे बोलना बेवकूफ़ी है, एक ही बात को बार बार दोहराना ठीक नहीं। ठीक यह अस जवाब अत बनाउन सवाल। दपान गुफ्तगू अत बन अस सवाल गुफ्तगू करते वक्त किन चीज़ों से परहेज़ करना ज़रूरी है? ठीक है बच्चों? गुफ्तगू करते वक्त किन चीज़ों से परहेज़ करना ज़रूरी है? बन्याव ना अत त्रेयिम सवाल, जब छोटों से गुफ्तगू करो तो नरमी और मेहरबानी से पेश आओ। अत क्या बनाओ अस सवाल? छोटों से गुफ्तगू करते वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए? ठीक है बच्चों? वह गो सवाल नंबर चूरिम। कोई तुम्हारे सामने किसी की चुगलखोरी करे तो मना कर दो और उससे समझाओ कि ये बुरा काम है। अत क्या बन सवाल? चुगलखोरी से किस तरह बचा जा सकता है? ठीक बच्चों? बह करमो तुम अकि फिर बेय रिपीट तुम समझ यियो। सवाल नंबर गोडनिक वन न इस कदर रुक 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 कर बोलो, क्या न इस कदर रुक रुक कर बोलो कि सुनने वाले का जी उगता जाए। ठीक है बच्चों?
दोयिम अत क्या वह जवाब लेखुन अस गुफ्तगू करते वक्त किस तरह की आवाज़ मुनासिब है? आवा तुम समझ सवाल नंबर अख। सवाल नंबर दोयिम वन बिन सोचे बोलना बेवकूफ़ी है, एक ही बात को बार बार दोहराना ठीक नहीं है। अत क्या बनावो? दपान अत यी जवाब गुफ्तगू करते वक्त किन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। सवाल नंबर त्रेयिम जब छोटों से गुफ्तगू करो तो नरमी और मेहरबानी से पेश आओ। अत लेखो जवाब छोटों से गुफ्तगू करते वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। ठीक है बच्चों। सवाल नंबर चूरिम कोई तुम्हारे सामने किसी की चुगलखोरी करे तो मना कर दो और उसे समझाओ कि ये बुरा काम है। अत क्या लेखो जवाब चुगलखोरी से किस तरह बचा जा सकता है। ठीक है बच्चों। तो यम सन सवाल जवाब। वह करो त्रेयिम सवाल। सवाल नंबर त्रेयिम ये वन यह किताब पे तुम कड़ियो पन किताब पेज नंबर ट्वेंटी सिक्स। सबक को जहन में रख कर खाली जगहों को पुर कीजिए। बोलने में इस कदर नंबर गोडनुक क्या वनान गोडनिक गोडनुक यथ गोडनुक दित कि बोलने में इस कदर डैश ना करो कि बात समझ में ना आए। गोडनिकिस डैशस क्या यी दपान बोलने में इस कदर जल्दी जल्दी न करो कि बात समझ में न आए। दोयिम लिखित येतन दोयिम पार्ट अमिक किसी की बात काटना सख्त डैश है, किसी की बात काटना सख्त ऐब है। अतन क्या यी डैशस मज ऐब। त्रेयिम वन येतन त्रेयिम डैश बिन सोचे बोलना डैश है, बिन सोचे बोलना बेवकूफ़ी है। यथ क्या यथ क्या लेखो अस बेवकूफ़ी। बात को ज़बान से बाद में निकालो, पहले डैश करो। पहले क्या करो? पहले इसको सोच लिया करो। ठीक छा? आव सवाल आव चूरिम पार्ट अमिक। पांचम वन डैश की बात पर कभी यकीन न लाओ, चुगलखोर की बात पर कभी यकीन न लाओ। ठीक छा बच्चों? अकि समझावो तो बेय त्रेयिम सवाल गोडनुक डैश बोलने में इस कदर डैश ना करो कि बात समझ में ना आए। अत डैशस मज क्या वोनमो मे तुम लेखुन? बोलने में इस कदर जल्दी। अच्छा दोयिम लिखित येतन किसी की बात काटना सख्त डैश है। अत क्या लेखो डैशस मज ऐब। किसी की बात काटना सख्त ऐब है। त्रेयमिस मज बिन सोचे बोलना डैश है, बिन सोचे बोलना बेवकूफ़ी है। बात को ज़बान से बाद में निकालो, पहले डैश करो। पहले क्या करो? पहले इसको सोच लिया, सोच लो। ठीक छा? सोच लिया करो।
पहले इसको सोच लिया करो। डैश की बात पर कभी यकीन ना लाओ। किसकी बात पर? चुगलखोर की बात पर कभी यकीन ना लाओ। ठीक है बच्चों। वहीं सवाल नंबर चूरिम ये नीचे दिए हुए मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। दपान बۄन कन हसा अस मुहावर यम यमन जुमलह बनावन। ठीक छा। गोडनिक मुहावरٕ छ असि येतनस बह हावो तۄہہِ यह मे कापी पे लिखुत। गोडनिक मुहावरٕ येतनस असि जी जी उगताना। ठीक छा। क्या? जी उगताना। जी उगताना क्या गो? अत क्या बनावो अस जुमला? रोज़ रोज़ एक ही कहानी सुनकर मेरा जी उगता जाता है। क्या? दोहा दोह अकई कहानी बूझित मे जी उगान। दोयिम बात काटना। बात अत बनो अस जुमलो बात काटना बुरी आदत है। ठीक छा। त्रेयिम येतन वनान शखी बिखरना बिखरना। ठीक छा। शखी बिखरने से कुछ हासिल नहीं होता। ठीक है बच्चों, शखी बिखरने से कुछ हासिल नहीं होता। ژूरिम कली खिलना। दपान अत क्या बनाओ जुमला? कली खिलने पर सच और झूठ सामने आएगा। ठीक छा। गो यह कंप्लीट। वह सवाल नंबर पांचम ये दिए गए इशारों की मदद से खाली जगहों खाली जगहें पुर कीजिए। येतन येतन अस इशार दित यमन मज अस यम वर्ड लेखन। ठीक छा बच्चों? तो यम इशारन वुचित अस पे येतन यम ऊपर से नीचे। ठीक छा। यम अस यम वर्ड भरन। यिथ पे ये अस ल्यूख येतन अस अड़हन बरिस अलिमत आ वाश बरिस येतन त्रोव अस अलिफ जे पे त्रोव दाल अलिफ ٲन त्रٲیتھٕے अलिफ त्रٲیِتھ दाल त्रٲیِथ ते त्रोवुस येतन ब्याख येतन येतन त्रोव बे येतन त्रोव लۄکٹے। अमे यमनٕے इशारन सۭتۍ اَسہِ ییٚتٮ۪ن یہِ लेखुन। हमारे सबक का नाम गुफ्तगू के डैश है। हमारे सबक का नाम गुफ्तगू के अत क्या यी लेखनہٕ? आदाब। यिथ पٲٹھۍ बनावो जुमलہٕ। अलिमत आ दाल अलिफ दा बे गो आदाब। ठीक छा बच्चों? ये कित पٲٹھۍ बنہِ یہِ जुमलہٕ। ठीक छा। यह गژھِ your कुन यिथ पٲٹھۍ लेखो येतन असि आदाब। पत गो कश्मीर एक खूबसूरत डैश है। कश्मीर क्या खूबसूरत वादी। यथ लेखो अस हेर पे वालो यह बۄन वाव अलिफ वा दाल लۄکٹے दी गो वादी। ठीक छा बच्चों? गुफ्तगू के वक्त डैश नीचे रखनी चाहिए। गुफ्तगू के वक्त आवाज़। क्या आव अलिमत आ वाव अलिफ वा ज़े गो यिथ पٲٹھۍ गो ना? यह इथै पٲठۍ बनावٕنۍ असि जुमलہٕ। बुरी सोहबत में बच्चों की डैश बिगड़ जाती है। क्या बिगड़ान? आदत। अके बन्याव यह।
ऊन अलिफ आ, दाल ते दत, आदत। गो यह कंप्लीट। आवा तुम समझ? यह गो वह कंप्लीट। सवाल नंबर शेयिम यतन वनान दर्ज ज़ैल अल्फाज के ज़िद लिखिए यमन अस ज़िद लेखन। लफ्ज़ ज़िद। मिसाल यतन दित सख्तस क्या यी? सख्त गो नरम। गोरा गोरास क्या यी? काला। क्या यी? काला। अच्छाई, बुराई, नफरत, प्यार। सच, सचस क्या यी? झूठ। ठीक छा? वह क्या तुम समझ यथ लफ्ज़ ज़िदस? गोरास क्या लिखियो? काला। अच्छाई, बुराई, नफरत, प्यार, सच, झूठ। बन कन सवाल नंबर सतिम दित दर्ज ज़ैल अल्फाज को जुम, अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। ये बन कन अल्फाज यमन जुमल बनावन। यह गो तुम होमवर्क यह करियो तुम पाने। ठीक छा? यतन आदमी दित, उस्ताद दित, ज़मीन, दरख्त, फूल। यमन बनैजो पाने जुमल। यह गो तुम होमवर्क। तो प्यारे बच्चों यह टॉपिक गो कंप्लीट। पगह मिलो अस नयिस टॉपिकस सत। तोताम बिहियो असल पे।